नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Mithun Rashi Shani Vakri 23 5 से लेकर 10 10 2021। मिथुन राशि जेमिनी मून साइन चंद्र कुंडली गोचर में देखने के लिए चंद्र कुंडली को प्राधान्य ज़्यादा दिया जाता है, क्योंकि चंद्र सवा दो दिन बावन घंटे के करीब राशि चेंज करता है। इसलिए गोचर की जो सिचुएशन है, गोचर का मतलब होता है प्रेजेंट, एट प्रेजेंट, महीना, दो महीना, छः महीना, साल में क्या होने वाला है, उसके जानने के लिए प्रेजेंट्स को देखना पड़ता है, गोचर को देखना पड़ता है। और यहाँ शनि महाराज रिट्रोगेट होने वाले हैं, वक्री होने वाले हैं। और वक्री शनि बहुत ही प्रॉब्लमेटिक गिने जाते हैं, आंखें लाल करते हैं, क्रोधित होते हैं। अभी तक तो सीधे सीधे चल रहे थे, जैसे अपने बोलते हैं कि ये व्यक्ति अभी तक सीधा था, जैसे उंगली सीधी है उसको टेढ़ी करनी पड़ती है, वो कहावत है सीधी उंगली से घी नहीं निकलता, तो उसको टेढ़ी करनी पड़ती है। यहाँ वैसे ही शनि महाराज अभी तक सीधे चल रहे थे, अभी वो टेढ़े चलने वाले हैं, वक्री चलने वाले हैं, रिट्रोगेट चलने वाले हैं। तो वो रिट्रोगेट शनि मिथुन राशि के लिए अष्टम स्थान में चलने वाले हैं। यहाँ ऑलरेडी उनको ढाई साल की छोटी पनौती, जो ढैया बोलते हैं, वो उनको चल रही है। जब भी फोर्थ हाउस एट हाउस में शनि चलते हैं तो वो ढैया होती है। यहाँ ढैया चल रही है और ढैया होते हुए शनि वक्री होने वाला है। तो ये आपको क्या रिजल्ट दे सकता है? शनि शिक्षक है, टीचर है। टीचर जब तक सीधे होते हैं तब तक ठीक है, लेकिन जब टीचर को लगता है कि ये बहुत हद से बाहर स्टूडेंट जा रहा है, तो फिर उसके लिए वो अपनी चाबुक निकालते हैं और सोटी निकालते हैं और आपको दे धनाधन करते हैं। तो यहाँ शनि अभी वक्री होते ही उनका जो स्वरूप है, उग्र स्वरूप, जब तक चलता था उन्होंने चलाया, लेकिन अभी वो चलाने वाले नहीं हैं। अभी आप बाज नहीं आए अपनी आदतों से, आपने अपनी आदतें नहीं सुधारी है, तो यहाँ शनि वक्री होकर आपकी आदत को सुधारने वाले हैं। आपको शिक्षक है वो, सबसे पहले खराब नहीं है। शनि एक टीचर है, आपको सिखा रहा है दुनिया की जो रीत, आपको कैसे जीना है, किस तरह से चलना है, उठना बैठना कैसे जीना है, बोलना करना, स्वभाव, रहन सहन, व्यवहार, सब चीज़ें वो शनि सिखाता है। माता पिता तो अपनी तरह से सिखाते हैं, लेकिन ये जो दुनिया की रीत है वो सब ग्रह ही सिखाते हैं अपने को। इसलिए शनि यहाँ वक्री होते हैं आपके अष्टम स्थान में। सबसे पहले यहाँ आपके लिए शिक्षक है, समझ लीजिए पहले ये शिक्षक है, टीचर है, तो वो आपको दंड दे सकते हैं। आप गाड़ी जो चला रहे हैं उसके लिए ध्यान रखिए, आपकी गाड़ी कहीं लग सकती है, आप बेकाबू होकर गाड़ी चला रहे हैं। That means Shani सिखा रहा है कि आप लिमिट में गाड़ी भगाइए, उसको जोर से मत भगाइए, नहीं तो आपका एक्सीडेंट हो सकता है। यहाँ वैसे ही जैसे शनि वक्री हो गए, अगर आपने गाड़ी चलाने में लिमिटेशन नहीं रखना, लिमिट नहीं रखी, कोई भी चीज़ की लिमिट होती है, अगर लिमिट से बाहर आदमी जाता है तो वो पनिशमेंट बन जाता है। अगर कोई भी चीज़ आपने चाय, चाय भी ज़्यादा से ज़्यादा उसको बाहर उबालो, आप दो से तीन बार, चार बार, पांच बार उबाल के पीते हैं तो वो फिर जहर बन जाता है। वैसे हर चीज़ में लिमिट होती है, लिमिट के बाहर आदमी जाता है तो वो उसको नुकसान करता है। यहाँ आपको गाड़ी चलाने में ध्यान रखना है। अष्टम स्थान में शनि वक्री होते ही आपकी गाड़ी कहीं लग सकती है, ठुक सकती है, आपको एक्सीडेंट हो सकता है, आपका पाँव टूट सकता है, आपको इंजरी हो सकती है। ससुराल में आपके संबंध व्यवहार आपने बराबर ठीक नहीं रखे तो वहाँ आपको देखना पड़ सकता है, सुनना पड़ सकता है, आपकी इंसल्ट हो सकती है। कुटुंब फैमिली में भी आपको ध्यान से चलना है। कुटुंब फैमिली में आपने ध्यान नहीं रखा तो कुटुंब फैमिली आपके लिए अभी आंख लाल कर सकते हैं। आपने कुटुंब फैमिली से व्यवहार बराबर से नहीं रखा है, आपने सुधारा नहीं है, तो यहाँ शनि आपको वहाँ पनिशमेंट दे सकता है। कुटुंब फैमिली आपके लिए अपने उग्र नज़र तेज कर सकते हैं, आपके लिए कोई ना कोई पनिशमेंट तैयार कर सकते हैं। बैंक वगैरह में आपने ध्यान नहीं रखा, रुपयों पैसों में आपने ध्यान नहीं रखा, आपने पैसे ऐसे ही कहीं बेफिजूल उड़ाए हैं, बेफिजूल खर्चा किया है, तो यहाँ वो भी आपको पनिशमेंट मिल सकती है। आपको हर महीने इंस्टॉलमेंट किस्त दी के रखी है कि आपको इतना बैंक में भरना है, लेकिन आपने वहाँ नहीं भर के दूसरी जगह आपने वो पैसे उड़ाए हैं या कहीं खर्च किए हैं मौज शौक के पीछे, तो वहाँ से भी आपको पनिशमेंट मिल सकती है। शनि की जो नज़र है वो देखते हैं, शनि की नज़र सबसे भारी होती है। तीसरी नज़र बिजनेस के ऊपर है। बिजनेस कम हो सकता है, बिजनेस में घाटा जा सकता है, बिजनेस में आपने ध्यान नहीं दिया, कैसे कैसे आपके लोगों को सेल किया है, उसके पीछे आपने बराबर से उसकी क्या बोलते हैं, उसके पीछे लगे नहीं पैसे के लिए, तो वो भी आपको यहाँ देखने को पड़ सकता है। यहाँ से आपको पनिशमेंट मिल सकती है। बिजनेस डाउन हो सकता है। जॉब के अंदर, जॉब पे आपने ध्यान नहीं तो जॉब आपके छोड़ सकते हैं, आप जॉब को छोड़ना पड़ सकता है, बॉस आपको फायर कर सकते हैं यहाँ।
कामकाज ठप हो सकता है, बिजनेस कम हो सकता है, बिजनेस में ऊपर नीचे हो सकता है, फादर से रिलेशन बिगड़ सकता है, फादर के पीछे आपने ड्यूटी आपसे नहीं निभाई है तो फादर आपको अभी डांट सकते हैं, फादर से आपका झगड़ा हो सकता है, पिता से। शनि की जो सप्तम नज़र है, जैसे मैंने बोला सेकेंड हाउस पे है, कुटुंब फैमिली से व्यवहार कम हो सकता है, कुटुंब फैमिली आपके विरुद्ध में जा सकती है, बैंक आपके विरुद्ध जा सकती है, रुपयों के लिए आपको काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ सकती है। और लास्ट शनि की जो नज़र है वो है पंचम हाउस के ऊपर। यहाँ आपका बनता काम बिगड़ सकता है, आने वाले पैसे रुक सकते हैं, संतान से समस्या हो सकती है, संतान के लिए आपको चिंता करनी पड़ सकती है। अगर आप स्टूडेंट वर्ग है तो आपका विद्या अभ्यास के अंदर आपका माइंड भटक सकता है, आपका आने वाला रिजल्ट भी ऊपर नीचे हो सकता है, आपकी कई सारी समस्याएं वहाँ क्रिएट हो सकती है। अगर आपने लव क्रश के पीछे ध्यान दिया है तो वहाँ भी आपके लव क्रश में या रिलेशन में कुछ दरार आ सकती है, प्रेम प्रकरण आपका टूट सकता है, रिश्ते में दरार आ सकती है। ऐसे ही कोई समस्या से आप जूझ रहे हैं या कोई मन में प्रश्न आपको सता रहा है तो आप हमको व्हाट्सएप पे नंबर के कंसल्टेंसी कर सकते हैं, आपकी समस्या लिख सकते हैं। मामूली फीस हमने रखी है जिससे सब कोई अफोर्ड कर सकता है और आपका आने वाला कल संवार सकते हैं। समाधान से ही आगे जीवन जिया जाता है, इसलिए आपके पास प्रश्न का समाधान है तो आप आगे जीवन में बढ़ सकते हो। मामूली सलाह, एक सलाह व्यक्ति पर्सन को काफ़ी बड़ा फायदा भी करा सकती है। नमस्कार।